कि नमस्कार दोस्तों मैं मनु कुमार आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है मनु कोचिंग सेंटर आज हम बच्चो 12 क्लास के चैप्टर टू का पार्ट नंबर थर्ड प्रेमे नंबर ग्यार है या इसमें तीन पार्ट है ठीक है दो हम इने सोल्फ करते हैं का करके लेट प्रूफ रहेंगे सोरी तो यहां पर करेंगे आप लेट करो साइन इनवर्स एक्स इस इकल टू ए माल लिया मैंने यह क्विशन होगी फर्स्ट ठीक है यह पहला पार्ट है तो यह दर्जा क्या बन जाएगा यह बन जाएगा साइन ए चूंकि 3sine 3a का फॉर्मौला क्या होता है 3sine a minus के force sin की cube a ठीक है यहां देखो बच्चो तो x sin a के बरावर है x के बरावर है तो 3sine के रहाँ दूंगा मैं x minus के force x की cube ठीक है आगए यह लिख रहा मैंप aři sin 3a लिक रहा है हां पर sin 3a तो यह उदर जाय क्या बन जाएगा inverse तो A is equal to sin inverse 3x minus के 4x की cube तो यहाँ पर क्या जाएगा बच्चों देखो यहाँ पर हम करेंगे using by equation first ठीक है समीकर first से तो यहाँ पर A की जाएगे क्या रख दूँगा मैं sin inverse x क्योंकि A जो है sin inverse x के बराबर है तो यहाँ क्या जाएगा sin inverse 3x minus के 4x की cube यह जो हमने है formula proof कर दिया है ठीक है sin inverse इसका पहली का उसके बाद देखते हैं आगे second लेट करते हैं दूआँ से लेट क्या करना जो पहली है लिख रहा रहा है cos inverse x इसे क्या माल लेंगे cos inverse x को माल लेना A यह समय कर फर्स्ट बिल्कुल इसी तरह चलना बिल्कुल हमें तो इधर जाग क्या हो जाएगा यह cos A हो जाएगा ठीक है दूसरी side जाकर बदल जाता है तो यहाँ पर क्या करना है हम चुकि cos 3A का formula क्या होता है देखो क्या होगा 4 cos की cube A minus के 3 cos A तो cos A का मान क्या है X है तो यहाँ पर क्या जाएगा 4X की cube minus के 3X यहाँ cos 3A तो यह क्या बन जाएगा 3A is equal to cos दर जाएगा क्या हो जाएगा inverse 4X की cube minus के 3X ठीक है अब देखते हैं देखो इधर देख लेते हैं तो यहाँ पर कर देते हैं by using equation first समीकड़ फर्स्ट से A की जे क्या रहाँ दूँगा मैं A की जे एक इसके बरावर है cos inverse X की जेगा cos inverse X तो यहाँ क्या जाएगा 3 cos inverse X is equal to cos inverse 4X की cube minus के 3X तो यह बच्चे आपके सामने दूसरी भी आपके प्रिवह यह क्या हो चुकी है प्रूफ ठीक है अब देखते थर्ड पार्ट let क्या करना है तो मैं 10 inverse X की क्या माल ले ना दुबार से A माल लो ठीक है मालने तो कुछियों माल लो तो आपकी मर्जी हो वैसे कोई दिक्कत ने हैं X is equal to यहां क्या जाएगा 10 A तो अब आपको चूँकी 10 3 A का फोर्मला क्या होता है 3 10 A माइनस के 10 की क्यूब A अपोन मैं 1 माइनस का 3 10 square A तो 10 A का मान क्या है X है तो यहां क्या ना जाएगा 3 X माइनस के X की क्यूब बटे 1 माइनस का 3 X इसक्वायर तो यह किसके बरावर था 10 3A के यह 10 क्या बन जाएगा inverse तो 3A is equal to यहां जाएगा आपका 10 inverse 3X minus के X की Q बटे 1 minus का 3X square ठीक है तो यहाँ पर कर देंगे by using equation first ठीक है तो हमें पता है एक किसके बरावर 10 inverse X के तो 3 10 inverse X is equal to 10 inverse 3X minus के X की Q बटे 1 minus का 3X square तो यह बच्चे हो हमने आपके सामने यह प्रेमे नंबर 11 का तीसरा पार्ट प्रूफ कर दिया है ठीक है तो यहाँ आजाए 1 minus का 3X square exercise 2.1 का question first निमलेकित के मुख्यमान ग्यात कीजिए ठीक है मैंने आपके 6 पार्ट लिख रहा है एक करके solve करते हैं देखो पहला क्या है sin inverse minus का 1 upon 2 तो मैंने आपको जो प्रमे में लिखवाई थी उसमें क्या होता है sin inverse minus का 1 upon 2 क्या जाएगा minus का sin inverse 1 upon 2 ठीक है और sin inverse तो यह किस degree का मान होता है sin की table में sin की table में यह है sin 30 का मान ठीक है तो 30 degree का मान है हमेशा बदलना पहले रेडियन में तो 5 से गुणा रेक्सोस्टी से भाग तो आप इसे काटो कितना जाएगा यहां पर 6 आ जाएगा तो यहां पर बच्चो जितने वेल्यू यूज करनी है हमें radiant में चेंज करनी है मान ठीक है कोई भी मान 30 degree नहीं रखेगा क्यूंकि सारे मान रेडियन में निकालने हैं हमें तो यहां कितना जाएगा sin सिक्स फिक है जो तीस होता है जो तीस होते होते हैं 6 और जूरापका 6 होता है उसे बोलते है 53 और जहापका 45 होता है उसे बोलते है 4 और ज prick this के बाद पहले पार धार्ट ठिस्ट्यव सτέने कर जाएगा यहाँ पे केटना आएगा माइनिस का तो पहले पार्ट का अंसर तो आ गया देको इसमें पांड पार्ट डही हुआ पार्ट डूसर पार्ट में रहा है कोस इन्वार्ट अंडर three two तो आगे देखते हैं वह स्लिटों समें यह किसका मानों होता कोस की टेवल में मानने किसका कोस तीस का और 30 डिरूख मैंने क्या होता है था फाई वाई 6 तो कितना जागए है अपर कोज पाई वाई 6 तो इससे कट गहाँ अंसर कितना अगए पाइव यूइए चलते हैं देखो थर्ड पार्ट थर्ड पार्ट है आपका को सैंग इनवर्ष 2 तो को सेक के टेवल में किसका मान होएगा यह वैलू होती है को सैंग को सैंग टीस की ठीक है तो यहां कितना जागा को सर्थ है पाइवाई शिक्स तो यह अंसर कितना आ गागा इसका पाइवाई सिक्स चोथा पार्ट 10 inverse minus के अंडर रूट 3 तो यहां किया जागा minus का 10 inverse अंडर रूट 3 तो यहां ध्यान देव बच्चोट 10 inverse 10 इक टेल में किसका मान है यह है 10 60 का और 60 को क्या वो लंगे πाई वाई 3 तो यहां कितना जागा 10 πाई वाई 3 इससे खतम हो जागा तो कितना आगा minus के पाई वाई 3 इस सब्सक्राइब को पांच वाई पार्ट वो है आपका cos inverse minus के 1 अपॉंड में 2 तो इसका फॉर्मुला ध्यान देखना है हमने प्रेमें लिख वाई थे इसका फॉर्मुला क्या था पाई माईनस का cos inverse 1 बटे 2 तो हमें क्या धियान देखना है क्योंकि देख उसका फॉर्मुला क्या लिख वाई था मैंने आपको बताया था cos minus का x is equal to formula होता है पाई माईनस का cos inverse x ठीक है यह formula 3 होते है कौन कौन से एक तो cos होता है एक code और एक sec यह 3 फॉर्मुला होते है इस पद्रूप में नहीं तो और कोई नहीं हो तो और तो सम्मेच मैस नहीं आ गया जाता है तो पाई माईनस का यह किस डिगरी का माईन है cos के टेवल में cos 60 का माईन है उस 60 को मैंने क्या बता रखा पाई भाई 3 तो यहां क्या जाएगा cos inverse cos π.y 60 नहीं तो 60 का लग पाई भाई 3 आएगा इससे से काट दो कितना आगा पाई माईनस के पाई भाई 3 जब इस सोल फॉर्मुला कितना आएगा यहां पर 3 और 3 में से एक जाहता कितने बचेंगा 2 पाई भाई अपॉन में 3 यह आ गया इस काट सा question देखो code ब्रेगर में 10 inverse 3 का मान गयात कीजिए 2006 और 2009 माय हुआ हुआ सवाल है तो क्या पूछ रहा हम से code और 10 inverse 3 की value पूछ रहा तो इसे हम क्या करेंगे सबसे पहले let करेंगे 10 inverse 3 is equal to मैंने माल लिया ए है ठीक है या फिर x माल लो तो यह क्या बन जाएगा 3 is equal to 10 x इसके निचाब 1 मानकर इसे पलट दो या फिर एक काम करो इसे है इसका फॉर्मुला को लो 10 का फॉर्मुला क्या खुलेगा आओं आओं में कोट एक्स तो यह क्या हुजा है अच्छाएगे इसके निच्छाब सब्सक्राट कोर्ट एस इजिकर टू कितुकितना को टूंस रावघ है तो इसके निच्विसंगे वरन रस्त तो यहां पर कितना जाएगा आपका इंवर्ष तो किसके बरावर है ट्वarris minus 3 égal टू वन अपाउन में धिरी यह आ गया answer अब देखें गालने किसकी टैन नो प्रड़ एंवर्ष वन पॉन में टू फिलेट किया होता है फॉर्मॉला जो आपको पढ़ाया था मैंने देखोई देल लिख रहा हूं है चूंकि फॉर्मुला था आपका 10 inverse x पिलस के 10 inverse y का तो क्या था फॉर्मुला 10 inverse x पिलस y अपॉन माइनस का x इंटू y तो यहाँ फॉर्मुला यह खुले है यह x से यह y है तो क्या जागा आपका 10 inverse x पिलस के 1 अपॉन वाई बटे 1 माइनस का x इंटू y तो यह कितना जाएगा 10 inverse इसका एल से में आएगा 6 और यहाँ पर कितना आएगा 3 पिलस के 2 ठीक है यह कैसा आया देखो इसकी इसमें गुड़ा करती है यहाँ पर नीचे एल से में कितना आएगा इसका एल से माजा इसका 6 है गुड़ा करने के बाद तो उपर कितना आएगा 6 माइनस का 1 6 से 6 कट जाएगा तो यहाँ कितना गया 10 inverse 5 अपोन में यहाँ बचेंगा आपके 5 इससे कट गा तो यहाँ बचा आपका 10 inverse 1 बचा ठीक है और 15 यह किसका मांच होता 10 की टेवल में 10 की टेवल में जो वैल्यू ह तो रेडिन में चैंज हो कितना रहा पाई वाई 4 तो यह कितना जाएगा है पर 10 पाई वाई 4 10 इससे कट जाएगा तो क्या जाएगा पाई वाई 4 यह आ गया इस कोश्चन का अंसर 10 inverse x plus 10 inverse y plus 10 inverse z is equal to pi तो सिद्धी कीजिए कि x plus y plus z is equal to x into y into z यह कोश्चन पेपर में देखो तो इसे करते हैं क्या एगा 10 inverse x plus k 10 inverse y plus 10 inverse z तो पहले सुदू के दो पदों फॉर्म में लगाओ तो 10 inverse कितना जाएगा x plus y plus 1 minus x into y ठीक है फिलस के 10 inverse z तो अब इन दोनों में लगाओ दो ठीक है बच्चो यह मैंने पूरा एक पद बना लिया पहले तीन पद थे पहले तीन पदों में से दो पद को बना लिया एक पद और फिर यह होगा तो फॉर्मला क्या लागा है है और यह पूरा पद y है त x into y x into y ठीक है तो यहां ध्यान क्या रखना है हमें यह पूरा पद x कमाने पूरा पद y कमाने फॉर्मल लग चुका है इधर के सदला हमारा इस इकल टू पाई और पाई यहां पर विखेवराण पाई इससे सोल्फ करो यहां कितना आगा आपका 10 inverse जब इसका में लेंगे त का z और one minus का x into y नीचे जो पद आएगा आपको कितना आएगा है यहां one minus का x into y और minus का z और विरागेट में x plus y बट यहां one minus का x into y इस पूरे पद से पूरा पद खतम यह इनिवर्सल दर्जा क्या बन जाएगा 10 तो यहां बचेगा x plus y plus z बिरागेट में x into y और नीचे 10 पाई और 10 एक्सवस्य का मान क्या होता है जीरो जीरो होता है value पूट करो यहां पर तो यहां जाएगा x plus y plus z और one minus का x into y बटे one minus का x y minus का z और x plus के y is equal to 0 यह भाग में है पूरा इंगे जाब गुड़ाम पहुंच जाएगा तो पूरा पर 0 बन जाएगा तो एक्स पिलस क y plus के z और one minus का x into y is equal to 0 ठीक है z के अंदर multiply करो x plus y plus z ठीक है जब z की गुणा करता है जेड और यहां पर आजाएगा minus का x y is equal to 0 तो x plus y plus z और यह प्लस का उदर जाकर minus का देखो इसे इदर लिख देते हैं तो यहां आजाए x plus y plus z is equal to x y into z यह क्या करना था मैं प्रूफ बच्चों जैसे कि मैंने आपके सामने प्रूफ कर दिया है ठीक है यदि आपको मेरी वीडियो अच्छे लग रही है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो मिशना हो यदि आपको किसी भी question में दिक्कत हो, तो आप मुझे comment कर गए, बता सकते हैं, thank you.